नमस्कार दे नगरी नियूज के विशेश कारेकरम सेहर नावा में आपका स्वागत है आज हमारे साथ पर डॉक्टर अरात्ना है एसमेस अस्पताल में वरिश्ची किस्षक है और आज हम बात करेंगे गठिया रोग को लेकर आम तोर पर गठिया रोग को लेकर लोगों के मन म आज हम इस विश भाग करें अपने वाले रिःतरर इस है उसका नापना है ज्खती सुज़ निदी गाते है रोग्न की बात करें तो दूदी कि अगरे प्रेतरा प्रेत्स कारें च्रुण है और तो एक जोंदी आपके जॉञ्ख लोगी घाए सिपने रुटरिय को बात करें अब जोड़िनें इसमें आपके शरीर का पोई साभी भाग है जा आपके आखे हैं आपके अंके हैं अपको मुझा अपस्पराइटी अपके एसमें अफेक्टे हो सकते हैं आपके फेट्नीज इसमें जा सके यह लिवर जा चमडरी आपने बहुत लों को देखा हो गागा जिए पर देखा जाता है परिवार के अंदर महिला होती है या जो भी अप्रस्य होता है जो भी जो हाज अध्ब्ह यह परीवार करने का वहाना होता है कि आम तुर जो बात करना पठता है उस सदस्य को तो क्या कुछ पैचान होती है किस तरह से पैचान कर रहा था है यह बहुत ही आप में अच्छी बात है क्योंकि जैनली क्या रहता है यह यह बीमारी क्या होते है यंग अगर किसी लड़की की शादी होके आई है और इसको 2-3 महिने के बाद यह बीमारी शुरू हुई है तो इसके सास इसके पती से लड़ना शुरू कर देता है कि हमें बहुती निखटी बहु मिली है कि सुबह उठती नहीं है खाना बनाकी नहीं देती आप इसके लिए या बात खराब केज़े दिन का वो सुबह होता है तो उसमें क्या रहता है कि जब आप उठे तो आपके जो जोड़ हैं हमें सुजन आ जाएगे अकड़ जाएंगे तो जैसे जैसे दिन चड़ेगा आपके अक्टिविटी होगी तो आपका अच्छा लगेगा इसी तरह एं कालोजि किसी जोड़ में सुजन आरी है उसके आखे बहुत लाल हो रही है उसके और भी है शरी में चाकते और धूट से एलर्जी हो लिए तो फॉरण अपनी डॉक्टर को देखे हैं मैं एक सीधा सा यह है कि आपने पैचान तो बता दी कि इस तरह से हो सकता है अगर इलाज की बात अब तो कापी अग्वांसे आगे हैं फ़ले हमारे पास एक दो दवाईये उति जिसके अग्वाइब नेकिन अब आरे पास जानचो के बहुत परीके आगे हैं जो सबसे सेफेस्ट और क्विकेस्ट है अल्टरसाउंड जिसको हम सोचे अल्टरसाउंड उसे पेट भा होता ह और बाकी हमारे पास पूरा पैनल है और जहां तो इलाज की बात है इसमें और टैबलेट्स पी हैं आपके मीटो ट्राइजल, सलफासालेजन, लेफ्रोनमाइड और इन से काम नहीं होता या इनके नुकसान जादा होता है तो हमारे पास जो हैं बाइलिजिकल होते हैं जो ए मादत मेली है कि काफी सारी दवायां अफ्री हो गए हैं तो हमारे वाले मादीचे को अपोड़िटी नहीं ती एक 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 इंजेक्शन पच्छी हजार का आज पेशन को प्रीमें तो आज पेशन को प्रीमें एक मतलब सीदे तो जानना जाएंगे कि कहां शरीव में सब्से जाएंगे करता है तो कब इसके लक्षन मतलब समझ में आए तो अवेर हो जाना चाहिए इसके लिए सबसे पहले एज देखे हैं वैसे किसी भी एज में हो सकता है लिकिन अगर कोई बड़ी उमर का है पचाँ साट साल का है और वो केरा मेरे से गुर्तमी में दर्द है और छलता हूं तो मेरे से चला नहीं जाता तो हम ऑसके ऊच्छाहिति को ऐसकते है गढ़ अजह है लेकिन अगर वह जोंगेि ने उतना हएं जोरें गिकां, विर हो से टॉलाइएंटे यु जोर्त भूले, लगे को यह उतना हग तना हाथ है पाился, कलाई इख ऐसके बड़ू है अपनी जो जो अपनी जो अपनी का जनली तो यह जो और शेर घ्र शोर इसमें रहते रहных और अध्राइटिस लेकिन अगर आपके प्रेडॉमिन्ट अपनी रहते तो प्राइटिज हों सकता है या सोरियतिक अर्थराइटिस या हम और बीजऊ रीयक्ति आटराइटिस दॉन में हो सकता है हम हर जोर दॉर का एक अलग इसमें इंपोर्टेसिए मेंद रुदिया तयर से ले हैं कि इसको जहां पिलाहिए रहते हैं विपता है एक जो अरुद एक बात बढ़ किस बात कि पर चाहँ है कि एक उर्डारी पर जाहँ हो पने यह उदोर का सो। लेकिन अवेरनेस सबसे जरूरी है अगर आप समय रहते अवेर हो जाते हैं तो इस बिमारी का इलाज आसानी से कुछ सकता है फिलाल देनगरी जोज पे इता ही आपने रही हमारे से